Hello friends, welcome to my YouTube channel. Chapter 6 से example 13 करेंगे। Find the square root of 12.25। अब यहाँ पे एक डेसिमल नंबर दे रखा है आपको, इसका स्क्वायर रूट निकालना है और डिवीजन मेथड से निकालना है। तो शुरुआत करते हैं क्वेश्चन की। नंबर है हमारे पास 12.25। अब इसमें मैंने आपको बताया था कि जब हम स्क्वायर रूट डिवीजन मेथड से निकालते हैं तो पेयर बनाना शुरू करते हैं पीछे से दो दो डिजिट्स का। अब जब डेसिमल नंबर होता है तो पेयर कैसे बनाते हैं उस पर आपको ध्यान देना है। ये जो डेसिमल है, डेसिमल से इधर वन से और यहाँ पे टेन से है, तो वन से इधर की तरफ लेफ्ट की तरफ पेयर बनना शुरू होता है। तो यहाँ से हम ऐसे लेंगे तो ये एक पेयर के अंदर आएगा, ये एक सेट बन गया दो डिजिट का। और डेसिमल से इधर राइट में यहाँ से शुरू होता है, डेसिमल के पहले नंबर से, जो पहला डिजिट है ये पेयर हो गया। अब ये तो एक सिंपल सा था, यहाँ पे चार डिजिट्स लिखे हुए हैं तो ये दो पेयर बन गए। लेकिन अगर आपका नंबर होता समथिंग ऐसे 173.456, तो इसमें पेयरिंग कैसे होती उसे भी देखना आप। जैसे मैंने यहाँ बताया उसी चीज़ को फॉलो करना है। डेसिमल से इधर वन टेंस, ये इस तरह से दो डिजिट्स का एक सेट बनता है। यहाँ ये अकेला बच गया तो ये अकेला ही सेट माना जाएगा। डेसिमल से इधर यहाँ से शुरू होगा, ये दो डिजिट्स का एक सेट, और ये अकेला ही बच गया, ये अकेला सेट माना जाएगा। तो डेसिमल वाले जो नंबर्स होते हैं उनके अंदर जो पेयर बनाते हो आप, सेट जो बनाते हो दो दो डिजिट का, वो आपको ध्यान से बनाना है। अब यहाँ पे आते हैं, स्क्वायर रूट निकालते हैं इसका। तो नंबर है मेरे पास 12, 12 के नीचे मेरे को एक स्क्वायर नंबर लिखना है। वन वन ज़ार वन होता है और टू का स्क्वायर फोर होता है, टू टू ज़ार फोर, थ्री का स्क्वायर थ्री थ्री ज़ार नाइन होता है, फोर का स्क्वायर फोर फोर ज़ार सिक्सटीन होता है। तो सिक्सटीन तो बड़ा है ट्वेल्व से, इससे जस्ट जो छोटा है वो है नाइन, तो हम यहाँ पे नाइन लिखेंगे और वो आया है थ्री थ्री ज़ार पे, थ्री थ्री ज़ार नाइन। सब्ट्रैक्ट करें, ट्वेल्व में से नाइन गया तो थ्री आ गया। ऊपर से ये सेट दिख रहा है टू फाइव पूरा उतर जाएगा, क्योंकि यहाँ बीच में डेसिमल भी आ गया तो अब यहाँ पे डेसिमल आ जाएगा। आपका नंबर डेसिमल का है तो स्क्वायर रूट भी डेसिमल में ही आएगा। बाकी जैसे करते हैं सेम टू सेम उसी तरह से करना है। यहाँ पे नंबर आया अब थ्री, अब थ्री के अंदर जो वंस प्लेस है वो थ्री ही है, तो इस थ्री के अंदर थ्री को ही ऐड करना है तो ये सिक्स बन जाएगा। यहाँ पे अब सिक्स लिखेंगे। अब सिक्स के पास एक नंबर लिखना है और वही नंबर फिर यहाँ पे होना चाहिए, यानी सेम नंबर होना चाहिए। अगर सिक्स के पास वन लगा रहे हैं तो फिर यहाँ वन से ही मल्टीप्लाई करना है, टू लगा रहे हैं तो टू से ही मल्टीप्लाई करना है, और अगर थ्री लगा रहे हैं तो थ्री से ही मल्टीप्लाई करना है। ये और ये नंबर सेम होता है। नंबर इस तरह से होना चाहिए कि आपका प्रोडक्ट 325 आ जाए। अब वो हम वैसे ही आइडिया लगा लेंगे कि यहाँ पे पीछे फाइव है और फाइव वंस प्लेस पे कब आता है, जब पीछे फाइव होता है। फाइव फाइव ज़ा ट्वेंटी फाइव होता है। It means यहाँ फाइव लगाने से हमारी बात बन जाएगी।
तो इस सिक्स के पास यहाँ मैं फाइव लगाऊंगा, तो फिर फाइव से ही इसे मल्टीप्लाई करूंगा। फाइव फाइव ज़ा ट्वेंटी फाइव का फाइव और ये टू हो गया। सिक्स फाइव ज़ा थर्टी, थर्टी में टू जोड़ा तो थर्टी टू हो गया, आ गया ना पूरा पूरा। तो ये फाइव पे बात बनी है, सिक्सटी फाइव फाइव ज़ार थ्री हंड्रेड ट्वेंटी फाइव, ये पूरा हो गया, रिमाइंडर ज़ीरो आया। तो ये जो थ्री पॉइंट फाइव आप देख रहे हो ये ट्वेल्व पॉइंट टू फाइव का स्क्वायर रूट है। इसे साइन फॉर्म में लिख देते हैं, ये स्क्वायर रूट का निशान है, ये ट्वेल्व पॉइंट टू फाइव और इसका जो स्क्वायर रूट है ये आ गया है थ्री पॉइंट फाइव। क्वेश्चन खत्म। नेक्स्ट क्वेश्चंस के लिए नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे, तब तक के लिए गुड बाय।